Carnot Heat Engine की सिंपल सी कहानी होती है कि आपके पास यहाँ पे एक इंजन होता है, आप उसको Q1 amount of heat supply करते हो, उसको एब्जॉर्ब करने के बाद वो W amount of work done करता है और बाकी बचे हीट को वो डिस्पोज कर देता है सिंक में। तो यहाँ पे सिंपल सा इक्वेशन आपको देखना चाहिए कि Q1 जो होगा वो आपको Q2 और W के समीशन के बराबर होना चाहिए, यानी कि जो आपका वर्क डन होगा इंजन का that is equal to Q1 minus Q2। और एफिशिएंसी अपना होता है कि इंजन ने कितना काम किया है अपॉन आपने उसको कितना एनर्जी सप्लाई दिया था यहाँ पे। तो अगर आप W को रिप्लेस करें Q1 minus Q2 से तो ये आपका एफिशिएंसी का फॉर्मूला बन जाता है। लेकिन क्योंकि ये कार्नोट साइकिल को फॉलो कर रहा है तो आपका Q2 by Q1 जो होगा वो T2 by T1 के रेशियो के बराबर होना चाहिए। तो आपका एफिशिएंसी का फॉर्मूला ये इस्तेमाल होता है 1 minus T2 by T1, जहां पे T2 lower temperature है, T1 higher temperature है, और आप यहां पे फॉर्मूलेज में टेम्परेचर को केल्विन में सब्स्टिट्यूट करते हो, पुट करते हो। अगर यहां पे आपका एक इंजन के बाद एक और इंजन सीरीज में हो तो उसको हम लोग कहते हैं कास्केडिंग Carnot Engine, राइट। यहां पे दो से ज्यादा इंजन भी हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे ये आपका पहला इंजन है, ये जो Q2 amount of heat है वो आपको एक और इंजन को सप्लाई कर दिया जाता है, that is your engine number 2, right. और ये इंजन नंबर 2 फिर आपको लास्ट में Q3 amount of heat को सिंक में डिस्पोज करता है एट T3 temperature, और इसने काम किया है W2। तो यहां पे सिंपल सा इक्वेशन आपको देखना चाहिए कि जो आपका एफिशिएंसी होने वाला है पहले इंजन के लिए that is 1 minus T2 by T1, और सेकंड इंजन का आपका एफिशिएंसी होने वाला है 1 minus T3 upon T2। At the same time आपका जो इंजन 1 का वर्क डन है that is equal to Q1 minus Q2, और इंजन नंबर 2 का वर्क डन आपका होने वाला है Q2 minus Q3। और आपको साथ ही साथ इनको भी ध्यान में रखना है क्योंकि ये कार्नोट साइकिल को फॉलो कर रहा होगा। एग्जाम्पल के तौर पे आपको 2019 JEE Main में एक सवाल पूछा गया था जहां पे हमसे कहता है कि आपके पास यहां पे इंजन ए है और इंजन बी है। इंजन ए को एक सोर्स से हीट सप्लाई किया जाता है और सोर्स का टेम्परेचर है 600 केल्विन, और फाइनली जो आपका सिंक है उसका टेम्परेचर है 400 केल्विन। तो हमसे इस इंटरमीडिएट का यानी कि T2 का टेम्परेचर हमसे यहां पे पूछा जा रहा था, ठीक है। हमको सवाल में एक और कंडीशन देता है कि दोनों इंजन का वर्क डन जो है जनाब वो आपको सेम है, तो आपने W1 is equal to W2 लिख दिया है और W1 का हमको फॉर्मूला पता होता है Q1 minus Q2, W2 का फॉर्मूला है Q2 minus Q3। हमें यहां कुछ भी करके T2 लेके आना है, तो हमने क्या किया, हमने दोनों तरफ Q2 से डिवाइड कर दिया इस इक्वेशन को, तो आपको ये बन जाने वाला है। और Q1 by Q2 को आप T1 by T2 से रिप्लेस कर सकते हो, Q3 by Q2 को आप T3 by T2 से रिप्लेस कर सकते हो। When you do this आपको ये इक्वेशन मिलेगा, यानी कि जो आपका T2 होने वाला that is your mean of T1 and T3। तो आपका आंसर कितना आने वाला है, 500 kelvin. Very simple and straightforward questions. इसी के आधार पे आपके साथ एक और सवाल यहाँ पे है, 2019 का ही है। यहाँ पे आपको तीन इंजन है सीरीज में, आपको इसको सॉल्व करके इसका आंसर को कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है, ठीक है। एंड एंड ये जो अपना प्लस फोर मार्क्स का सीरीज है उसका प्लेलिस्ट का लिंक आपको पिन कमेंट में, आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हैं। टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए ताकि आपको सारा अपडेट्स मिलता रहे। Take care, wish you best of luck.